Okay, so now we are going to start Andrew study on critical phenomenon. ठीक है, अभी हमने critical phenomenon जो है वो अभी पढ़ा है, ठीक है। अब एंड्रयू ने ना एक्चुअली critical phenomenon के ऊपर एक डिटेल्ड स्टडी की है, ठीक है। उस स्टडी को हम यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे। उसने ना carbon dioxide की पीवी Isotherms, जो प्रेशर वॉल्यूम Isotherms है ना carbon dioxide की एट डिफरेंट टेम्परेचर्स, उनको स्टडी किया था, ठीक है। और उसकी ये जो है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन शो की हुई है यहाँ पे। पीवी आइसोथर्म मतलब कि प्रेशर एंड वॉल्यूम में प्लॉट किया गया है इसको एट डिफरेंट टेम्परेचर्स। अगर आप देखो तो पहला टेम्परेचर आपका 13.1 डिग्री सेल्सियस है, सेकंड आपका 21.5 है, फिर 31 पॉइंट समथिंग, फिर 35, ऐसे करके टेम्परेचर जो है वो राइज कर रहा है, ठीक है। तो एट डिफरेंट टेम्परेचर्स उसने पीवी Isotherms को स्टडी किया है, ठीक है। अब सबसे पहली आइसोथर्म अगर हम पकड़ें एट thirty one, thirteen point one degree Celsius, मतलब ये वाली आइसोथर्म, ठीक है। अब इस आइसोथर्म में ये कौन सा वाला कर्व है, A B C and D, ठीक है। अगर आप इस पूरी कर्व को देखो at thirteen one, thirteen point one degree Celsius, तो ये जो कर्व है आपकी थ्री पार्ट्स में डिवाइड हो रही है। This is your A B part, this is B C part and then C D part, ठीक है। तो पहले हम ए बी कर्व पे आते हैं। अब देखो ये जो आपका साइड है ना, देखो यहाँ पे क्या है आपका वॉल्यूम भी ज़ीरो, प्रेशर भी ज़ीरो, तो उस केस में आपका जो है वो लिक्विड carbon dioxide एग्जिस्ट करती है, ठीक है। जब आप वॉल्यूम इंक्रीज करना शुरू करते हो, ठीक है, वॉल्यूम इंक्रीज करने से क्या होता है, वो गैस में कन्वर्ट, मतलब इधर आपका लिक्विड carbon dioxide, इधर आपका गैस carbon dioxide है, क्लियर है। तो अब हम ए बी कर्व को देखें। ए बी कर्व क्या है आपकी, ए बी कर्व में देखो ए टू बी जा रहे हो आप, ए टू बी जा रहे हो तो मतलब जैसे प्रेशर राइज कर रहा है, प्रेशर इंक्रीज कर रहा है और आपका वॉल्यूम क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो वॉल्यूम डिक्रीज करने से, प्रेशर इंक्रीज करने से क्या होता है, गैस आपकी कंप्रेस्ड होती है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे क्या हो रही है, कंप्रेशन ऑफ गैस। तो गैस की कंप्रेशन से क्या होता है, गैस लिक्विड में कन्वर्ट होना शुरू होती है। तो मतलब कंप्रेशन से बी पॉइंट पे जाके जो है आपकी गैस वो लिक्विड में स्टार्ट होना, कन्वर्ट होना शुरू कर रही है, क्लियर है। तो नेक्स्ट आ जाओ बीसी पे। अभी ये जो बीसी आपको, ये आपको एक हॉरिजॉन्टल पोर्शन नजर आ रहा है, ठीक है। तो बीसी is your horizontal portion. इस पोर्शन के अराउंड आपकी जो लिक्विफिकेशन होएगी carbon dioxide गैस की वो कंटिन्यू में रहेगी, ठीक है, कंटिन्यूटी में रहेगी, ठीक है। तो मतलब इसमें सी पॉइंट तक जाते जाते जो आपकी पूरी carbon dioxide गैस है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। आगे आ जाओ, ये वर्टिकल जो आपकी कर्व है सी डी, ठीक है। अब इसमें क्या हो रहा है, देखो सी डी जो है वो आप इसमें देखो आप वॉल्यूम चेंज बड़ा कम नजर आ रहा है आपको, ये वॉल्यूम है ना, वॉल्यूम चेंज बहुत कम नजर आ रहा है, ठीक है। तो मतलब ये आपकी वर्टिकल है, वर्टिकल क्यों है, क्योंकि लिक्विड आपका not compress, मतलब लिक्विड आपका इससे आगे कंप्रेस नहीं होगा।
ठीक है। तो मतलब ये आपकी बेसिकली क्या रिप्रेजेंट कर रही है कि सी पॉइंट के बाद जाके जो आपका यहाँ पे carbon dioxide है वो प्योर लिक्विड में कन्वर्ट हो गई है, ठीक है। अच्छा, आगे आ जाओ नेक्स्ट वाली आइसोथर्म, that is on 21.5 वाली। 21.5 देखो अगर आप ई एफ जी एच, इसका बी बिहेवियर जो है बिल्कुल ए बी सी डी जैसा है, ठीक है। फ़र्क सिर्फ कहाँ आ रहा है कि इसका जो हॉरिजॉन्टल पोर्शन है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, इसका हॉरिजॉन्टल पोर्शन थोड़ा सा इससे कंपैरेटिवली कट कम है, ठीक है। तो फ़र्क सिर्फ कहाँ आ रहा है, हॉरिजॉन्टल पोर्शन में, कि उसका जो है वो स्मॉलर है, ठीक है। तो इससे हम क्या पता कर सकते हैं कि जैसे जैसे टेम्परेचर आपका बढ़ रहा है, इंक्रीज कर रहा है, हॉरिजॉन्टल पोर्शन आपका स्मॉलर होते जा रहा है। आप देख सकते हो ना, टेम्परेचर तो 13 था, फिर 21 हो गया, फिर 31, तो जैसे जैसे इंक्रीज कर रहा है हॉरिजॉन्टल पोर्शन आपका क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। Okay, now comes to this curve 31.1 degree Celsius, इस टेम्परेचर पे आओ। अब इस टेम्परेचर पे आके आप क्या देख रहे हो, देखो ये वाला टेम्परेचर है, ठीक है। इस पॉइंट पे आके आप क्या देख रहे हो कि हॉरिजॉन्टल पोर्शन आपका बिल्कुल क्या हो गया, जीरो। इधर कोई हॉरिजॉन्टल पोर्शन आ ही नहीं रहा, इधर डायरेक्ट आपका पहले गैस थी, फिर उससे डायरेक्ट क्या किसमें कन्वर्ट हो गया, लिक्विड में। अब देखो ये जो हॉरिजॉन्टल पोर्शन है ना, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि यहाँ पर जो आपका carbon dioxide है ना, ना वो प्योर लिक्विड है ना वो प्योर गैस है, वो लिक्विड प्लस गैस का मिक्सचर है। क्लियर है। तो यहाँ पे लिक्विड प्लस गैस का कोई मिक्सचर नहीं आ रहा, मतलब डायरेक्ट पहले वो क्या था, गैस थी carbon dioxide, फिर वो एक पॉइंट आया जिसके बाद वो डायरेक्ट किसमें कन्वर्ट हो गई, लिक्विड से लिक्विड में कन्वर्ट हो गई, ठीक है। तो मतलब इधर इस कर्व में गैस एंड लिक्विड की डेंसिटी सेम है, ठीक है, डेंसिटी सेम है और उनकी फिजिकल प्रॉपर्टी सेम है, मतलब उनको आप डिस्टिंग्विश नहीं कर रहे क्योंकि कोई इंडिकेशन नहीं ना आ रही कि कहाँ पे आपका जो carbon dioxide गैस से लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, जिधर की इधर हॉरिजॉन्टल पोर्शन से डिस्टिंक्शन आ रही थी, डिस्टिंक्शन दे पा रहे थे आप, लेकिन इधर कोई भी डिस्टिंक्शन आपकी वो नहीं हो रही है, ठीक है। तो मतलब कि देखो आ, ये कोई ऐसा टेम्परेचर 31.1 डिग्री जो है, ये एक ऐसा टेम्परेचर है जिधर आपकी गैस जो है वो लिक्विफाइड नहीं हो रही, मतलब आपको आप उधर शो नहीं कर पा रहे कि गैस आपकी कहाँ लिक्विफाइड हो रही है, ठीक है। तो मतलब कि इस पॉइंट पे ना तो आपकी carbon dioxide गैशियस फॉर्म में है ना वो आपकी लिक्विड फॉर्म में है, ठीक है, क्योंकि आपको पता ही नहीं, कोई डिस्टिंक्शन ही नहीं है, क्लियर है। तो मतलब ये एक ऐसा टेम्परेचर है जिससे ऊपर जाके आपकी जो गैस है वो लिक्विफाइड नहीं हो रही। तो इस ऐसे पॉइंट को, ऐसे टेम्परेचर को हम क्या बोलते हैं, क्रिटिकल टेम्परेचर। क्रिटिकल टेम्परेचर की डेफिनेशन क्या थी, ऐसा टेम्परेचर जिससे ऊपर जाके आपकी जो गैस है वो लिक्विफाइड नहीं होगी। मतलब देखो ना, इधर कोई गैस नहीं है, ये लिक्विड नहीं है, ये गैस नहीं है, मतलब दोनों में कोई डिस्टिंक्शन नहीं है। डिस्टिंक्शन नहीं है तो आप नहीं पता कर सकते कि carbon dioxide कब लिक्विड में कन्वर्ट हुई, कब गैस में रही, ठीक है। तो मतलब ये एक ऐसा टेम्परेचर है जिसके ऊपर जाके अब ये सारे टेम्परेचर्स जो हैं, मतलब इससे ऊपर जाके किसी भी टेम्परेचर के ऊपर जो आपकी गैस है वो लिक्विफाइड नहीं होएगी। तो ये क्या होगा आपका क्रिटिकल टेम्परेचर। क्लियर।
Okay, now comes to next topic, that is principle of continuityof state. अब देखो Principle of Continuityof state क्या होता है। देखो क्रिटिकल टेम्परेचर हमने क्या डिफाइन किया कि जब आपका जो carbon dioxide गैशियस फॉर्म में है वो डिस्टिंग्विश नहीं हो रही फ्रॉम लिक्विड carbon dioxide. इसका मतलब क्या है कि कन्वर्जन carbon dioxide गैस से लिक्विड carbon dioxide तक या फिर उससे वाइस वर्सा, वो एक क्या है, वो शार्प या डिसकॉन्टिन्यूस प्रोसेस नहीं है, वो कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है। तो मतलब आप इससे अगेन इधर से एक्सप्लेन कर सकते हो Principle of Continuityof state. देखो बेसिकली Continuityof state क्या होती है कि जिस स्टेट में आपका जो सब्सटेंस है वो सिर्फ एक स्टेट में एग्जिस्ट करे, या वो लिक्विड हो या वो गैस हो, तब होती है कॉन्टिन्यूटी। देखो अगर आप सपोज ए बी सी डी को कंसिडर करते हो, ठीक है, ए बी सी डी में क्या हो रहा है, बी से सी जो हॉरिजॉन्टल पोर्शन है यहाँ पर तो आपकी लिक्विड जो carbon dioxide है वो लिक्विड में भी है गैस में भी है, क्योंकि यहाँ से वो लिक्विफाई करना शुरू हो गई थी ना, स्टार्ट हुई तो हो सकता है कि कुछ अमाउंट लिक्विफाइड हुआ, कुछ तो गैसेस में ही है, ठीक है। तो मतलब इधर आपके दो फेसेस आ रहे हैं। नेक्स्ट कर्व में देखो तो नेक्स्ट फेज में भी ये हॉरिजॉन्टल कर्व, हॉरिजॉन्टल कर्व क्या रिप्रेजेंट कर रही है कि दो फेसेस हैं, लेकिन इधर आओ तो इधर आपके पास कोई भी हॉरिजॉन्टल पार्ट नहीं है, मतलब कोई भी दो फेसेस नहीं है। मतलब अगर आप बोल, बोलो अज्यूम करो तो यहाँ पे वो डायरेक्ट गैस थी, यहाँ पे वो डायरेक्ट लिक्विड हो गई, ठीक है। तो मतलब इधर क्या आ रही है आपकी कॉन्टिन्यूटी, कॉन्टिन्यूस स्टेट आ रही है, और इसको क्या बोलते हैं, Principle of Continuity, ठीक है, Continuityof state बोलते हैं इसको। क्लियर है कि जिस केस में आपकी जो कन्वर्जन carbon dioxide गैस की carbon dioxide लिक्विड में है वो क्या होगी, कॉन्टिन्यूस प्रोसेस होगी। वो किसमें हो रही है, वो इसमें हो रही है कॉन्टिन्यूस प्रोसेस, ठीक है। तो these are, these curves are showing the Principle of Continuityof state, whereas these curves does not show this. क्यों? क्योंकि इनमें क्या आ रहा है, ये हॉरिजॉन्टल कर्व, मतलब इनमें लिक्विफिकेशन आपकी शो हो रही है। क्लियर है? So this is all about the Principle of Continuityof state.